ओ पिटा जाब पिटाई बिटा ते वसे नूर मुझू तो पुझाईू ओ पिटा जाब पिटाई बिटा ते वसे नूर मुझू तो पुझाईू ओ मुझू तो पुझाईू मन जू पुमेदू मुझू तो पुझाईू मन जू मुरादू ओ पिटा जाब पिटाई बिटा ते वसे नूर मुझू तो पुझाईू एवको यक्किया वग्दु हुदा ज्वाने पातिशाएं के नाम सुभाने एवको यक्किया वग्दु हुदा ज्वाने पातिशाएं के नाम सुभाने कहार अगर भीता जोर जोर माने मेरहां भीता रहिम रहमाने एवको यक्किया वग्दु हुदा ज्वाने पातिशाएं के नाम सुभाने अज़र रह्मान इर्रहीम आज़ अलहम्दलिल्ह अज़रत शाह अब्दल्लतीफ बिठाई का दोसो एक्यासवियां पुर्स जिसका बाकाइदा इफ्तिदा आज बैसियत गवर्नर सिन्द कामरान तसोरी मैंने किया ये मेरे लिए एक सादत और बड़ी खुशनसीबी की बात ह और अलहम्दलिल्ह मुझे ये सादत आज दूसरी बार अल्ला ताला ने अता की मैंने या नर्बार पे हाजरी भी और पाकिस्तान की सलामती पाकिस्तान की खुशहाली और पाकिस्तान में इस वक्त दरपेश मसाइल जिसका हम सभी को सामना है और हालिया महीनों में जो सिंद में खास तौर पे सेलाब की सुरतेहाल रही उससे वैसे ही इस धरती ने और इस पर रहने वालों ने बड़ी मुश्किलाद से अपने दिन गुजारे हैं और अभी चंद दिन दो तीन दिन पहले जो हालिया सलाब और बारिशों का सिलसला हुआ है उसमें भी काफी मुश्किलाद का सामना है मैंने उन सभी लोगों के लिए यहां दौाए भी की और इन्शालला ताला मुझे ल्ला की जाद पर और अल्ला के इन वलियों पर इस बात का यकीन है कि जब सचे दिल से कोई दौा मांगी जाए तो अल्ला ताला उसे रद नहीं करता इन्शालला ताला मैं ये समझता हूँ कि ये सिंद जो सूफियाओं की धरती है और बड़े बड़े आलिम सूफी इस धरती पर ही आए है तो अल्ला ताला ने इस सिंद को पाकिस्तान की मैशत का एक बहुत बड़ा जिसे हम 90 परसंट हिस्सा कह सकते हैं वो इस सूफियाओं की धरती से ही होता है जहां 90 पाकिस्तान की मैशत में सिंद का हिस्सा है लेकिन आज बहुत सारी मुश्किलात का ये सूबा शिकार है जहां बिजली पानी और गैस जैसे मसाइल सिहत और अच्छी बच्चों के लिए फ्री तालीम जैसी चीजों से बहुत हद तक महरूम है गो के कोशिश की जा रही है कि अल्ला ताला हम सभी लोगों को ये तौफीग दे कि हम सब मिल जुल कर इस मुश्किल वक्ष से सूबे को और इस पाकिस्तान को निका ले मैं एक खुशखबरी अपने पाकिस्तान के तमाम बिजनसमेनों को और तमाम जमीदारों को ये देना चाहता हूँ कि थोड़ा सा होसला और सबर रखे जो माशी टीम इस वक्ष पाकिस्तान में काम कर रही है और जो S.I.F.C जिसको हजरत मैं समझता हूँ आज के इस दिन से यहां आकर मैंने शाब अब्लती बटाई के मजार पे ये दौा की है कि जिस तरह S.I.F.C में हजरत आप के मजार पर आकर मैं ये दौा कर रहा हूँ कि पाकिस्तान की जो माशी टीम है और S.I.F.C जिसे हमारे हाफिज आसिम मुनीर जो के सपे सहलार है पाक अफवाच के जिस तरह वो सरहदों की इफाज़त कर रहे हैं तरह वो S.I.F.C और पाकिस्तान की माशी इसलाहत के लिए कोशा है हमारे वजीर आजम पाकिस्तान मौतरम जनाब मौमद शिभाज श्रीफ साहब इस काम के लिए कोशा है ये सारे लोग पाकिस्तान की मैशित और माश।र्ट दोनों के हालाफ बहतर करने में यहां अब्दिल्लाशा बिटाई के मजार पर ये दूआ की है कि अल्ला ताला इनके वसीले से इस धर्ती को इस पाकिस्तान को माशी बहरानों से निकाले और ये जो नफरत का बियानिया ये जो बेरुनी साजिशे है जो हमें थाबित कदम नहीं रहने देती पाकिस्तान के माशी हालात को बेतर नहीं होने देती उनको निसमो नाबूत करें और हम सब एक होकर एक कौम होकर इस सूबे की और इस मलक की खिदमत करें और इन्शालला ताला ऐसा वक्त जरूर आएगा जब हम इस सूबे से तरक्की होते देखेंगे ये सूबा आईटी की एक्सपोर्ट का पाकिस्तान में एक हब बनेगा और माशी बौरान को निकालने में फिर सूबा इस सिंद एक कलीदी किरदार अदा करेगा जिसका एक बीज हमने गवरनर हाउस कराची के अंदर बोया है जहां 50,000 बच्चे पिछले 6 मेने से जहरे तालीम है एडवांस कोर्सिस कर रहे हैं और आज अलहम अलहम मैं यहां मजार पे खड़े हो के फखरिया तोर पर ये कह सकता हूँ कोई बच्चा 600 डॉलर कमा रहा है कोई 800 डॉलर कमा रहा है और हजारों बच्चे 300 डॉलर कमा रहे हैं और अलहम दो लिल्ला ये सिलसला हैदराबाद में हमने जो टेस्स लिये थे उनका रिजल्ट इन्शालला ताला एक दो दिन में हम अलाउंस कर देंगे जहां 80,000 के करीब बच्चों ने आईटी टेस्स दी है तो ये फिर अब एक पूरा केंपस कराची गवरनर हाउस की तरह हैदराबाद में शुरू होगा और उसके बाद ये सिलसला जारी और सारी रहेगा हमारे सिंद का हर बच्चा जो आईटी सीखेगा ये मेरा दावा नहीं है मैं यहां मजार पे खड़े हो के बड़े यकीन से कह सकता हूँ कि हमने वो तमाम एडवांस कोर्सिस की फैसिलिटीज मुफ देनी है और आप 15 से 20 लाक रुपे महीना कमा सकते हैं इंशालला और इसमें कोई सियासत नहीं है ये मेरे कराची वाले गवर्नर हाउस में 50% मेरे सिंद के बच्चे आते हैं इंटिरियर से, हैदराबाद से, सांगर से, मिरपूर खास से, नवाबशा से तो ये सारे बच्चे जने हम जो कोर्स करा रहे हैं उस एक कोर्स की कीमत 6-8,000 डॉलर है लेकिन मैंने ये एहद किया है और आज मैं यहां शाब लतीब बटाई के मजार पर ये एहद करके जा रहा हूँ कि इस सिंद की धरती में जो जो आईटी सीखना चाहेगा बैसियत गवरनर सिंद उसे मुफ्ट एडवांस आईटी कोर्स करवाएंगे और इन्शालला उताला उसे अपने पैरों पे खड़ा करके 15-20 लाग रुपे महीना कमाने वाला बनाएंगे इन्शालला उताला ये वक्त दूर नहीं है ये वक्त दूर नहीं है इसलिए S.I.E.F.C. में हमारे आर्मी चीफ ने आईटी को खास तोर पे डाला है ताके उसके एक्सपोर्ट में हाइल तमाम रुकावटें दूर हो सके तो मैं समझता हूँ कि आएंदा आने वाले 6-8 महीनों में हमारे सूबे के लाखों नौजवान बेहन, बेटियां, बेटे, हमारी माएं वो इस आईटी के कोर्स को करके अपने घर में 15 से 20 लाख रुपे महीना ला सकते और इसमें ये भी मैं आज बता दू कि ये कोई बड़ी रॉकिट साइंस नहीं है जिसे जिसने आठमी पास किये जिसने मेट्रिक किया है वो भी ये कोर्स कर सकता है हम वो टेकनीक सिखाएंगे हम उसे तर्बियत देंगे और इंशालला ताला वो नौकरी देने वाला बनेगा इंशालला ताला और इंशालला ताला जितनी परिशानिया इस सूबे की आवाम ने उठाई है अल्ला ताला ने मुझे बारा रबी उबल वाले दिन इस मनसब पर बिठाया और उसी दिन मैंने अपने अल्ला से एहद किया था कि मैं आपकी रजा के लिए काम करूँगा इसलिए हमने गवर्नर हाउस में जो स्लोगन लगाया है वो ये लगाया है कि हम फर्द नहीं एक कौम है और इंशालला ताला एक कौम बनकर हम दिखाएंगे और मैं यहां अपने सहाफी बाईयों का जो हमेशा मुझे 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 महबत हैं प्यार देते हैं इसलिए जब भी मैं यहां आया हूँ उनका भी शुक्रिया दा करता हूँ कि वो सब यहां मौजूद है मौझे मूरा ना राज कि वो सब यहां मौझे इसलिए जोगता हैं इसलिए मौझे मौझे जोगे वो जो जो तो पुझायू, मन जो मुरादू, ओ पिताचा पिताई।